हमारे साथ हैं ashwini vaishnav साहब, इन सारे मंत्रालयों के प्रभारी। और सर, आपके पास इतने मंत्रालय हैं तो मेरे पास आपको पूछने के लिए और बात करने के लिए भी बहुत कुछ है, लेकिन शुरुआत मैं उसी से करूंगा जो इस वक्त देश में कहते हैं कि डेटा इज़ न्यू ऑयल। एक बार शायद हमारी ज़िंदगी हर रोज़ खाए पिए बगैर चल जाए, उपवास कर ले, लेकिन डेटा के बगैर चलती नहीं। और डेटा के मामले में आपकी सरकार फाइव जी रोल आउट करने जा रही है। ऑन अ लाइटर नोट, सब लोगों को बड़ी उम्मीदें हैं फाइव जी रोल आउट से। उम्मीद इस बात की है कि फाइव जी रोल आउट होने पर कम से कम टू जी, थ्री जी और फोर जी तो अच्छा चलेगा। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि किस तरह से आम कंज्यूमर्स की ज़िंदगी आसान होगी, अनुभव बेहतर होगा, और क्या फाइव जी रोल आउट के बाद एक सस्ता और बेहतर डेटा, एक बढ़िया एक्सपीरियंस आम कंज्यूमर्स को मिलेगा? सर,
पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आ, बिल्कुल कभी-कभी ऐसा लगता है जैसे वापस यूपीएससी का इंटरव्यू होने वाला है। ऐसे ऐसे विषय आप लेके आते हो और ओपनिंग भी ऐसी बॉल फेंकते हो कि बस।
जी
<laughs> तो आम, आपने जो विषय उठाया, देखिए, आ, अगर हम 8 साल पहले की बात करें, टेलीकॉम सेक्टर एक ऐसा सेक्टर था जिसमें टू जी का नाम लेते तो कुछ और ही याद आता था। लोगों ने क्या किया क्या नहीं किया वो सब चीज़ें ध्यान में आती थी।
जी।
पिछले 8 वर्षों में देश ने प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में टेलीकॉम सेक्टर को एक डाइंग सेक्टर से निकाल के आज एक स्टेबल ऐसा सेक्टर बनाया जिस सेक्टर से देश के कोने-कोने में डिजिटल सर्विसेज पहुंचाई जा रही है। डिजिटल इंडिया जब लॉन्च किया था 2015 में, तब हमारे ऑपोजिशन ने जिस तरह से मजाक बनाई थी, आज देखिए भारत के डिजिटल इंडिया मिशन के तहत बनी हुई जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे अपना फोर जी हो, चाहे अपना यूपीआई का पेमेंट हो, चाहे अपने जो पब्लिक डिजिटल प्लेटफॉर्म्स बन रहे हैं उनका व्यवहार हो, देश में तो बदलाव आया ही आया है। सारी दुनिया आज उन एग्जाम्पल्स को देख रही है कि किस तरह से प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर के बीच में एक ऐसी पार्टनरशिप बन सकती है जिसमें एक साधारण मनुष्य को, साधारण मानवी को ऐसी फैसिलिटी मिले जो विश्व स्तरीय फैसिलिटी हो। ये एक ऐसी पैराडाइम शिफ्ट है जो हम सबको आज हमारे सामने है।
हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इंस्टेंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।